मध्यप्रदेश में नगरीय निकाय चुनाव पर अब सियासी पारा चढ़ने लगा है। हालाँकि नगरीय निकाय के चुनाव की तारीखों का ऐलान भले ही ना हुआ हो, लेकिन आरक्षण की प्रक्रिया के बाद इंदौर में महापौर के पद को लेकर सियासी गलियारों में कई नेताओं के चेहरों पर चमक आ चुकी है। दरअसल इंदौर में गहमा गहमी इसलिए भी बढ़ गई है क्योंकि इंदौर में महापौर का पद अनारक्षित हो गया है। ऐसे में 20 साल पहले कांग्रेस के महापौर की जीत को याद करते हुए कांग्रेस के कई दिग्गज ताल ठोकने को तैयार है। बता दें कि प्रदेश को सबसे ज्यादा राजस्व देने वाली इंदौर नगर निगम पर बीते 4 बार से बीजेपी के महापौर काबिज है और परिषद पर भी यहां बीजेपी का ही कब्जा है। इंदौर में बीते 2 दशक में बीजेपी की ओर से कैलाश विजयवर्गीय, उमाशशि शर्मा, कृष्ण मुरारी मोघे और मालिनी गौड़ महापौर रहे हैं। इनमें सबसे ज्यादा वोट प्रतिशत इंदौर विधायक मालिनी गौड़ ने पिछली दफा हासिल किया था। महापौर पद के लिए 2015 में 10,28,618 मतों में से मालिनी गौड़ बीजेपी ने 6,58,538 मत हासिल कर चौंसठ फीसदी वोट हासिल किए थे और कांग्रेस की अर्चना जायसवाल को 2,86,360 वोट से मात दी थी। इधर प्रदेश और केंद्र में सत्ता बीजेपी की है, लिहाजा इंदौर के महापौर पद को लेकर बीजेपी उत्साह से भरी है। हालाँकि ये चुनाव स्थानीय मुद्दों पर लड़े जाने हैं, लिहाजा सियासी गलियारों में प्रारंभिक तौर पर इस पद के दावेदारों के रूप में विधायक रमेश मेंदोला और पूर्व विधायक जीतू जिराती का नाम सबसे आगे है। वहीं संगठन पर मजबूत पकड़ रखने वाले कृष्ण मुरारी मोघे भी फिर से दावेदार बनाए जा सकते हैं। इन नामों के अलावा कुशल नेतृत्वकर्ता और आईडीए के पूर्व अध्यक्ष मधु वर्मा के अलावा पूर्व नगर अध्यक्ष गोपी कृष्ण नेमा का नाम भी सामने आया है। हालाँकि इन नामों में किस नाम पर मुहर लगेगी या नहीं, ये तो बीजेपी संगठन ही तय करेगा। वहीं कांग्रेस के दिग्गज शहर के प्रथम नागरिक के पद के लिए होने वाले चुनाव के लिए तैयार हैं। ऐसे में राजनीतिक विश्लेषक और सियासी गलियारों से खबरें सामने आ रही है कि महापौर पद के लिए कांग्रेस विधायक संजय शुक्ला एक बड़ा नाम है। वहीं शहर कांग्रेस अध्यक्ष और पूर्व पार्षद विनय बाकलीवाल, पूर्व मंत्री और विधायक जीतू पटवारी, पूर्व विधायक अश्विन जोशी के अलावा सत्यनारायण पटेल या छोटे यादव कांग्रेस की ओर से उम्मीदवार हो सकते हैं। फिलहाल ये सियासी गलियारों की चर्चाएँ हैं, जिनमें से दो ऐसे नाम सामने आ सकते हैं जो एक दूसरे को आपस में कड़ी और बड़ी टक्कर देंगे। लेकिन अभी उम्मीदवारों के नाम पर कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, क्योंकि अंतिम फैसला दोनों ही प्रमुख दलों के संगठन से जुड़े बड़े नेता करेंगे।